दोस्तों स्वागत आप सभी का फैक्स विद अमित पाठक में जीहाँ यूपी में योगी सरकार का निर्देश है इलेक्रिसिटी क्राइसेस पे भी एक बड़ा बयान सामने आया उन्होंने कहा गाउं हो या सहर रात में नहीं कटेगी बिजली जीहां सियम योगी ने विजलेंस की टीम को भी निर्देश दिया है विजलेंस अधिकारी को अनावस्थक रूप से किसी भी उबोकता को परेशान ना करने की हिदायत दी है क्या है पुरा अपडेट बताएंगे इस वीडियो में अंतर तक बने रहेएगा चलिए सुरू करते हैं आप यापे देख सकते हैं उत्तरप्रदेश में कोईले की कमी से पैदा हुआ बिजली संकट यानि एलेक्टिसिटी क्राइस बढ़ता ही जा रहा है ऐसी कड़ी में मुक्यमंत्री योगिया अधितनात ने राज्य में कोईले की किल्लत की आसंकाओ के बीच बिजली विभाग की बैठक की सियम योगी ने अधिकारियों को निर्देश देती हुए कहा गाउं हो या सहर राज्य में रात में बिजली नहीं कटेगी उन्होंने कहा कि अगर जरूरत है तो बिजली विभाग अत्रित बिजली खरीदे सियम योगी ने ओवर बिलिंग फेक बिलिंग पर भी सक्त रुक अपनाया है उन्होंने कहा कि ऐसा करने वाले एजंसियों के खिलाब F.I.R. दर्ज की जानी चाहिए सियम योगी ने विजलेंस की टीम को भी निर्देश दिया है कि विजलेंस अधिकारी अनावस्यक रूप से किसी भी भोगता को परेसान ना करें विजली मीटर की समस्या पर बोलते हुए निर्देश दिया कि वैसे मीटर जिसमें गलत रीडिंग आ रही है ऐसे मीटर बनवाने वाली अजनसी को ब्लैक लिश्ट किया जाए बतादे उत्तर परदेश राज विद्दूत निगम की सबसे बड़ी अनपरापर योजना में कोईले का इस्टॉक पर दिन 10,000 टन कम हो रहा है कोईले की आपूरती जल्द ही सामाने ना हुई तो पूरा परदेश बिजली की संकट की चपेट में आ सकता है इस तिती को देखते हुए मुक्मंत्री योगी आदितनात ने परदान मंत्री नरेद मोदी और केंद्री कोईला मंत्री को पत्र भेज कर यूपी को अत्रिक्त बिजली उप्रब्द कराने और कोईले की आपूरती सामान कराने का नरोद किया है तो एक बड़ा अपडेट और एक बड़ी घोशना और निर्देश दिया है सीयम योगी ने क्योंकि इससे हमारा मनुबल बढ़ता है मिलते अगले वीडियो में ने अपडेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद